इंडियन के अवाम क्या है कि चौथा भी इंडिया अब जीतेगा, दो दो बराबर करेगा और तीसरा ट्विस्ट हो जाएगा उसमें फाइनल।
हाँ, दो दो से बराबर, फाइनल में ट्विस्ट होगा।
आज भी इनका ओपनर चल गया, थोड़ा सा ओपनिंग स्टैंड इनकी अच्छी होगा, उसके बाद आप देखो सारे खिलाड़ी इनके भी वैसे ही आउट कर आउट गए।
ये दबाव नज़र आ रहा था South Africa में कि जीते खेलें जीते ड्रॉ करें क्या करें, समझ नहीं आ रहा था। आप उनका शॉर्ट्स पे देख लें, आप ऐसा करें जितने भी खिलाड़ी आउट हुए ना South Africa का, उनका शॉर्ट पे देख लें, आप उनका शॉर्ट भी देख लें और बॉडी लैंग्वेज भी देखें।
थोड़ा सा मुश्किल था, लेकिन इतना मुश्किल नहीं था कि जितना इन्होंने बना दिया। बैट आगे कर कर बॉल दे दे रहे, रन आउट देखो पता है हाथ में ज़बरदस्ती भाग रहे,
तो यार बॉडी लैंग्वेज लगेगी ना, जब पीछे से किसी बड़े ने हाथ रख दिया, कह दिया कि टेंशन नहीं लो आज तुम लोग जीतोगे, टेंशन नहीं लो हमारा हाथ है।
इसीलिए थोड़ा सा, क्योंकि South Africa टीम जैसी परफॉर्मेंस दे रही थी, इतना बुरा परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कोई नहीं कर रहा था। अगर हाथ
कोलैप्स नहीं कर गई भाई। देखिए अगर एक दो रन से हारते ना तो मैं कहता यार ये कि बिल्कुल टफ टाइम दिया था South Africa ने। 48 का मतलब है पूरा सेटिंग हो चुका था।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हकीम साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है। तीसरा टी ट्वेंटी मैच इंडिया ने South Africa को बिलाखिर हरा दिया है। देर आए दुरुस्त आए। कमबैक की आसार अब क्या लगते हैं आपको? क्या चौथे टी ट्वेंटी में और पाँचवें टी ट्वेंटी में भी अब इसी तरह स्ट्रॉन्ग कमबैक रहेगा?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम तमाम व्यूअर्स। पहली बात तो चलो शुक्र है कि हम लोग ने उनको इतना जोश और गैरत दिलाया कि आज उनकी ओपनिंग अच्छी चली और जिसके वजह से वो लोग जीते। लेकिन यार ज़ीशान मुझे अभी भी जो है ना डाउटफुल आ रहा है।
अच्छा, वो क्यों?
हाँ मुझे मुझे डाउटफुल यार, एक टीम रिदम में आ चुकी है और वो आज तीन रन पे आउट हो गया डेविड मिलर। हाँ तो दूसरा बात है ड्यूसन भी नहीं चला, तो अचानक, और ये मकसद है कि समझ से बाहर था मुझे। और मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये चौ चौथा वन टी ट्वेंटी, ये वन टी ट्वेंटी ना, चौथा टी ट्वेंटी भी मुझे लग रहा है कि ये इंडिया जीत जाएगा अब जो लग रहा है जिस तरह तरह हालात, और ये पाँचवें पे लाएंगे फाइनल पे, क्योंकि उनके व्यूअर्स इतना व्यूअर्स था उनका कम हो जाता और बहुत मतलब।
अच्छा,
और
मतलब आपके कहने का मकसद सीरीज़ में ट्विस्ट लाने के लिए ऐसा किया गया है?
हाँ ये मुझे तो लग रहा है ये जो है ना समझो ट्विस्ट लाना ही है इस खेल के लिए, वरना जिस तरीके से हालात, क्योंकि फाइव ज़ीरो ना यार बहुत बुरा शिक, बुरी शिकस्त हो जाती और बहुत परेशान हो गए थे उनके जो।
मतलब आपको हैरानगी हो रही है साउथ अफ्रीकन टीम पे कि दो टी ट्वेंटी अच्छे जीतने के बाद अचानक वक्त बदल गया, जज्बात बदल गए, आपको इसीलिए यकीन नहीं आ रहा।
नहीं नहीं वक्त बदलने का मुझे अंदाज़ा था।
अच्छा,
हाँ ये पैसे में बहुत ताकत है।
अच्छा, आपका इशारा किस जानिब है?
हाँ हाँ मुझे अंदाज़ा था कि ये <laughs> आप आप खुद समझदार हैं। वो आप देखें ना, एक टीम दो match back to back rhythm में आई और अचानक जो लड़का फिफ्टी बना रहा है हैं वो लड़का नहीं नहीं टीम क्या फ्लॉप हो गई यार, एक बंदा एडजस्ट हो चुका है।
टीम फ्लॉप भी तो हो सकती है ना,
अगर ये दो टी ट्वेंटी मुसलसल हार जाती है ना, शिकस्त हो जाता है तो हम कहते हैं कि मुश्किल है। दो T twenty back to back जीतने के बाद अचानक तीसरा, और मैंने फाइव नील ज़रूर बोला हुआ था प्रिडिक्शन में, लेकिन <laughs> मेरे को ये शक भी था कि ये जो इंडियन बोर्ड है ना कुछ भी कर सकती है। तो दे और तीसरा ही किया, दो नहीं किया तीसरा कर दिया। और मुझे अब जैसा लग रहा है कि वो चौथा भी जो है ना ये इंडिया जीतेगा।
चौथा टी ट्वेंटी इंडिया जीतेगा, आपके कहने का मकसद
<laughs> जिस तरह हालात बता रहे हैं उस तरह इंडिया टी ट्वेंटी चौथा जीत जाएगा और फिर पांचवा जो है ना फाइनल जो है बहुत ज़बरदस्त होगा। और अगर पावर हुआ इसमें, नोटों में पावर हो गया तो शायद फाइनल भी जीत जाए।
सीरीज़ भी जीत जाए।
हाँ हाँ पावर भी मैं खेल समझ में आ रहा है यार कि कोई ग्राउंड से बाहर ही नहीं जा रहा है।
नहीं तो आज के मैच पे अगर हम बात करें, आपको नहीं लगता South Africa ने कहीं ना कहीं ख़राब खेला है? फोर्टी एट स्कोर से वो हारे हैं। अगर मैच क्रूशल मोमेंट में जाता फिर भी समझ में आता, तो इसका मतलब है कोलेप्स कर गई ना South Africa की टीम।
नहीं नहीं कोलैप्स नहीं कर गई भाई। देखिए अगर एक दो रन से हारते हैं ना तो मैं कहता यार ये कि बिल्कुल टफ टाइम दिया था South Africa ने। फोर्टी एट का मतलब है पूरा सेटिंग हो चुका था।
अच्छा
हाँ पूरा देखो आज का अगर टी ट्वेंटी इंडिया हार जाता अपने होम ग्राउंड में और फिर तो सीरीज़ हार जाता, और भले दो जीते या हारे कुछ भी नहीं होता उससे। उनके अवाम को तो गुस्सा देखा नहीं जा सक रहा था, उनके लवर्स थे परेशान थे क्योंकि उन्होंने तो फाइव फोर वन का कह दिया था। अब जब उन्होंने देखा कि हकीम साहब प्रेडिक्शन तो सही जा रहा है तो वो कहने लगे कि भैया ये तो बहुत मसला मसाइल हो जाएगा। और हम लोग तो फिर भी बहुत इज़्ज़त वाले लोग हैं, हम लोग जो है अपने खिलाड़ियों की बड़े एहतराम इज़्ज़त करते हैं। वो तो भाई वो तो पिटाई में पत्थर वत्थर मारना शुरू कर देते हैं।
नहीं है, मतलब आपने प्रिडिक्शन दी थी फाइव ज़ीरो की, तो बीसीसीआई ने आपको गलत साबित करने के लिए ये मैच फिक्स करा दिया।
हाँ हाँ ये मुझे तो यही लग रहा है बीसीसीआई ने गलत साबित करने के लिए दिखा दिया है। और यार आप देखें ना शॉर्ट पे देखें, कोई आ रहा है ऐसे कर रहा है और वो कैच हो जा रहा है, कोई जान ही नहीं लग रहा है वो टीम।
मतलब शुरू के दो टी ट्वेंटी में इंडियन प्लेयर की बॉडी लैंग्वेज नहीं लग रही थी कि ये जीत के लिए, कि आज के मैच में साउथ अफ्रीकन प्लेयर्स की बॉडी लैंग्वेज वो शो नहीं कर रही थी।
तो यार बॉडी लैंग्वेज लगेगी ना जब पीछे से किसी बड़े ने हाथ रख दिया, कह दिया कि टेंशन नहीं लो आज तुम लोग जीतोगे, टेंशन नहीं लो हमारा हाथ है, तो फिर जब हमारा हाथ है तो वो तो जीतना है।
सही,
आप खुद सोचे ना यार, वही टीम है South Africa की जो इतने जलील कर दिया था, और अब अभी इतना फोर्टी एट से, ये तो मैं जो लग रहा है फिफ्टी से भी ऊपर ज़्यादा रन से हारते हैं। जब देखो सेटिंग हो जाता है ना तो अगले टीम का दिल नहीं करता खेलने का। और ये दबाव नज़र आ रहा था South Africa में कि जीतें खेलें जीतें ड्रॉ करें क्या करें, समझ नहीं आ रहा था। आप उनका शॉर्ट्स पे देख लें, आप ऐसा करें जितने भी खिलाड़ी आउट हुए ना South Africa का, उनका शॉर्ट पे देख लें, आप उनका शॉर्ट भी देख लें और बॉडी लैंग्वेज भी देख लें। तो हाँ जानबूझ के मुझे तो जो आप लोग के जुमले में मैच फिक्सिंग आता है ना उस पर मुझे शक है।
मतलब जानबूझ के वो आउट हुए।
और इस पर
बाकी अभी आपको क्या लगता है कि मैच में सीरीज़ में अभी वो मतलब दम नहीं है, अभी ट्विस्ट नहीं है, सीरीज़ का रिजल्ट आपको पता लग गया?
हाँ सीरीज़ पे ट्विस्ट तो नहीं है, लेकिन इंडियन के अवाम के लिए तो है ना यार।
अच्छा,
हाँ तो इंडियन के अवाम क्या है कि चौथा भी इंडिया अब जीतेगा, दो दो बराबर करेगा और तीसरा ट्विस्ट हो जाएगा उसमें फाइनल का, और फाइनल में वो कोशिश तो करेगा कि थोड़ा सा कागज़ का रकम का जो है पावर ज़्यादा, क्योंकि आईपीएल में ख़रीद के <laughs> कर लेता है तो अभी इसमें भी पावर डाल देगा, थोड़ा पावर डालेगा तो फिर आप देख लेना।
हाँ, दो दो से बराबर हो, फाइनल में ट्विस्ट होगा।
क्योंकि देखो अगर अगर दोनों टीम में फाइनल में अगर South Africa ने एक रन दो रन आखिरी ओवर में जाके मामला ख़त्म, ये अड़तालीस रन पचास रन ना समझ से बाहर है, आप ये सोच लो। अच्छा, और देखो दूसरी बात है, ये वो टीम भी नहीं है South Africa की, मजबूत टीम है और प्लेयर आईपीएल भी खेल चुके हैं, तो वो आईपीएल भी खेल चुके हैं और मजबूत खिलाड़ी भी हैं सारे। और अचानक अड़तालीस रन, यार टी ट्वेंटी में अड़तालीस रन बहुत होता है, ये तो वनडे में जल्दी नहीं मिलता भाई। वनडे में तिरपन रन, पचपन रन, सौ रन, एक सौ बीस रन, अस्सी रन। हमें अगर कहते कि वेस्ट इंडीज़ की सी टीम से आप लोग खेल रहे हो तो ठीक है, हम मान भी लेते हैं चलो सी टीम है, नए लड़के हैं सारे, ठीक है ना। लेकिन यार आप तो सीनियर से खेल लेते हैं, जो सीनियर आपको 212 का टारगेट जो है चेस कर ले रहा है दस दस गेंद पहले, पाँच पाँच गेंद पहले, वो 170। और फिर बॉडी लैंग्वेज आप South Africa का देख लें, उसके अलावा आप ये भी देख लें कि जो एज लगे कैच दे रहे थे, लग रहा था कि वो खुद उठा के दे रहे हैं। अब पकड़ ले भाई, नहीं पकड़ सकता, नहीं पकड़ सकता। मैं तो कहता हूँ इस मैच का इंक्वायरी करवाएं, करप्शन आपको खुद साबित ना हो जाएगा, करप्शन आपको साबित हो जाएगा। और मुझे तो ऐसा लगता है कहीं ये चौथा भी हो इंडिया जीत जाएगा और कहीं कहीं सीरीज जीतने के लिए <laughs> जोर ना लगा दे, वो कायदे आज़म की थप्पी को थोड़ा बढ़ा के, मतलब वहाँ कायदे आज़म ने वो गांधी साहब का जो है ड, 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 या डॉलर को थोड़ा सा ऊपर करके वो सीरीज जीतने के लिए कर, क्योंकि वो कुछ भी कर सकते हैं उनका मकसद में।
वहाँ कायद आज़म नहीं चलता ना, नहीं पिच भी पिच भी चेंज थी ना, हो सकते है South Africa को पिच समझ में नहीं आ रही हो।
यार पिच को समझ नहीं आ रही ना, रिदम में जो टीम होती है ना उसके हर खिलाड़ी आप हिसाब लगाएगा बीस बीस रन बना लेते हैं, तो दस खिलाड़ी कितना बना लेते हैं, दो सौ रन। सही है, पंद्रह पंद्रह भी रख लें तो एक सौ अस्सी रन बनता है, एक सौ सत्तर पचहत्तर बनता है। यार हारते हैं पाँच रन, तीन रन, दो रन, दस रन से, अड़तालीस रन बहुत होता है।
सही।
और, और अगर ये मैं कहता हूँ, फिर भी अगर मैं ले लेता हूँ कि अगर ये मैच इन्होंने करप्शन से पाक मैच इन्होंने जीता है तो शुक्र है कि इनको कुछ जोश आया, इनको गैरत आया, वरना तो जिस तरीके से इनके टीम की परफॉर्मेंस जा रही है वो तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अब इनको जिम्बाब्वे क्या कोई क्लब की टीम से खेलना पड़ेगा इनको, ये हालात है।
शहरियार भाई ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। तीसरा टी ट्वेंटी मैच इंडिया ने जीत लिया है। जिस तरीके से हकीम साहब का तबसरा आपने सुना, आपके इस पर क्या राय है? क्या हुआ? क्या वक्त बदल गए, जज्बात बदल गए, या कहीं ना कहीं बिहाइंड द सीन कुछ हुआ है?
अस्सलाम वालेकुम वीवर। जज्बात तो सबको पता है, जज्बात कैसे बदले। हाँ, क्योंकि आज सुबह से मैं उनके कुछ न्यूज़, स्पोर्ट न्यूज़ देख रहा था इंडिया के, तो उसमें कुछ बैठे थे एक्सपर्ट। आज बड़ा कॉन्फिडेंस था उनको अपनी टीम पे।
मैं ये कहता ठीक है, होनी चाहिए अपनी टीम पे कॉन्फिडेंस, अच्छे खिलाड़ी, लेकिन मैं ये देखा दो मैचों में क्यों नहीं कॉन्फिडेंस था? आज अचानक से रातों रात कॉन्फिडेंस कहाँ से आ गया टीम में कि आज तो हम जीतेंगे, आज हमारी टीम इनको मार देगी, ये कर देगी। तो मैं कहा अच्छी बात है मान, लेकिन मैं दूसरे दो मैचों में ये कॉन्फिडेंस नहीं देखा था उनमें। तो लाजम जब कभी कभी जो है ना ओवर कॉन्फिडेंस भी जो है ना वो मशकूक कर देता है इंसान को। तो अब मैच इसीलिए थोड़ा सा, क्योंकि South Africa टीम जैसी परफॉर्मेंस दे रही थी, इतना बुरा परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कोई नहीं कर रहा था। अगर हर तक लू बिल्कुल करीब जाके last over, second last over पे इस पे जाके फंसता अड़तालीस और ऑल आउट होना, इनके तो पाँच छः बेस पाँच छः विकेटों तक बैट्समैन इतने को बीस ओवर पूरा खेल रहे थे दो मैचों में। वो पिच थोड़ा सा मुश्किल था, लेकिन इतना मुश्किल नहीं था कि जितना इन्होंने बना दिया, बैट आगे कर कर बॉल दे दे रहे, रन आउट देखो पता है हाथ में ज़बरदस्ती भाग रहे, तो चीज़ें दिख रही थी। खैर अब ये कि मैच में थोड़ा इंटरेस्ट आया, लेकिन ये भी बता दूं चौथा पे South Africa नहीं छोड़ेगा। एक तो दे दिया कि चलो खैर है, मैं आप आपको खुश कर देते, लेकिन चौथा मार देगा South Africa. सीरीज़ वो हर हाल में जीतेगा South Africa, ये सीरीज़ उसको जीतना है।
सही। तो इस मैच में दो प्लेयर नहीं चले South Africa के, वेंडर डुसन और मिलर। क्या लगता है आपको यही दो की प्लेयर हैं कि ये ना चलने की वजह से साउथ अफ्रीकन टीम हार गई?
सारा फोकस टीम की खैर बैट्समैन में तो इन दो पे ही था सारी जिम्मेदारी, क्योंकि डिकॉक जो है ना बैठ गया, उसका समझ अनफिट हो गया, क्या हो गया डिकॉक, क्योंकि अभी फॉर्म में था, डिकॉक आईपीएल में अच्छा खेल रहा था, उसको बैठा देना ये मेरे समझ से बाहर है कि अनफिट हो गया है। अगर अनफिट नहीं है तो उसको चौथे में लाजमी लाए। उनकी बॉलिंग तो South Africa की है अच्छी, क्योंकि बॉलर जो हैं South Africa के वो इंडियन बैट्समैन को बिल्कुल पकड़े हुए हैं कि हिलने भी नहीं। आज भी इनका ओपनर चल गया, थोड़ा सा ओपनिंग स्टैंडिंग की अच्छी होगा, उसके बाद आप देखो सारे खिलाड़ी इनके भी वैसे ही आउट कर आउट कर, कोई इनका वो अगर ओपनर आज भी फेल होते तो 150 भी नहीं जाते, या आज 140 130 पे ही रह जाते। लेकिन चलो थोड़ा सा मैच में अब ये कि मज़ेदार ही हो गया आगे। चौथा मैच, चौथा बड़ा मज़ेदार होने वाला है, और चौथे में मैं बता South Africa नहीं छोड़ेगा, South Africa आराम से। अब चौथे में मैं देखूंगा इनका कॉन्फिडेंस कि आज हम जीत जाएंगे नहीं जीत जाएंगे। हाँ, जैसे आज कॉन्फिडेंस से कह रहे थे सुबह से कि ये मैच तो हम जीत जाएंगे।
बाकी दो टी ट्वेंटीज़ में South Africa ने चेस किया, आसानी से चेस किया। एक पहला टी ट्वेंटी पाँच विकेटों से चेस किया, दूसरा चार विकेटों से चेस किया। क्या लगता है आपको टॉस कहीं ना कहीं इम्पोर्टेंट है और चेजिंग में South Africa की टीम अच्छी है, अगर अचानक वो फर्स्ट बैटिंग आती है South Africa की तो वो उसके बाद क्या होगा?
आजकल नाइट मैच टी ट्वेंटी जितने भी हैं, ख़ास तौर पे एशिया पिचेस पे टॉस डिपेंड करता है, क्योंकि ड्यू फैक्टर ये सब चीज़ें टीम बहुत ज़्यादा, और इससे तकरीबन टीमों को फ़ायदा भी होता है, तो इस चीज़ पे टीमें जाती हैं। अब वो कोई टीम इसको निकल जाती है, वरना टॉस बहुत अहमियत होता है आजकल, ख़ास तौर नाइट मैच के लिए टॉस बहुत अहमियत है।